हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू 5 मिनिट किचिन विज श्रद्धा आए आज हम अपनी कीटो रेसिपी की लिस्ट में एक और इंट्रेस्टिंग रेसिपी एट करते हैं कीटो ओकुरा फ्राइज यह लोकार फ्राइज कीटो डाइट प्लान में बहुत अच्छा स्नेक्स आप्शन होता है जिसे मैंने ओवन में बेक करके बनाया है आए स्टार्ट करते हैं इंगीडियंट इंगिडियंस में वन फॉर्थ टेबल इस्पून रेट चिली पाउडर, हाफ टेबल इस्पून रोंष्टेट क्यूमिन पाउडर, सॉल्ट एस्पर टेस्ट, वन फोर्थ टेबल स्पून टर्मरिक पाउडर, ओलेव ओल और हाफ टेबल स्पून कॉरिय bipart पाउडर सबसे पहले फ्रेश भिंडी को वाउच करके प्रॉपर्ली ड्राई होने देंगे ऑजब प्रॉपर्ली ड्राई होने से फ्राई्स बेक हो जाते हैं अब बिन्डी को दोनों साइट से कट करेंगे और मसाला भरने के लिए लंबा कट लगा देंगे मुझे बिन्डी के सीट्स भी पसंद है इसलिए मैं इन्हें नहीं निकाल रही हूँ अगर आप चाहें तो इसे टू हाफ्स में कट करके सीट्स निकाल सकते हैं अब एक बाउल में सारे ड्राइड मसालों को एक साथ डालकर मिक्स बना लेंगे यह मसाले लो काब होने के साथ साथ फ्राइस को और भी टेस्टी बना देते हैं और आप अपनी कीटो डाइट के हिसाब से और भी मसाले एट कर सकते हैं अब भिंडी की स्टफिंग कर लेंगे इसके लिए मसालों की मिक्स को इस्पून की हेल्प से भिंडी में एक एक करके भर देंगे और एक बाउल में रखते जाएंगे मसालों को इस तरह भरने से बेगड फ्राइस में इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है अब इन स्टफ्ट भिंडी में करीब टू टेबल स्पून ओयल डालेंगे और इसमें बचे हुए ड्राइड मसालों के मिक्स को भी डाल देंगे अब इन सब को स्पून से मिक्स करेंगे जिससे भिंडी में ओयल और मसाले मिक्स हो जाएंगे बेक करनी के लिए एक बेकिंग ट्रे लेंगे उसमें पार्चमेंट पेपर बिछा देंगे ताकि भिंडी नीचे तली में ना चिपके अब इसमें एक-एक करके भिंडी को रख देंगे मैंने ओवन को 350 डिग्री फेरेनहाइट पर 10 मिनिट प्री हीट कर लिया है अब ट्रे को ओवन में 25 मिनिट के लिए 350 डिग्री फेरेनाइट पर रख देंगे यह लीजे भिंडी बेक होकर तैयार है बेक करने से फ्राइस क्रिस्पी और क्रंची हो गई है आप ओकरा फ्राइस को ग्रीक योगर्ट और गौका मोले के साथ अपने स्नेक्स में लीजिए और हेल्थी रहिए और भी हेल्थी कीटो रेसिपी सबसे पहले देखने के लिए आपके चैनल 5 मिनिट किचिन को सब्सक्राइब करें और यह रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें थेंक्स फर वाचिंग